जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, नवरात्रि के बहुत ही पावन दिन चल रहे हैं और इन दिनों में अगर आपका पति आपसे बहुत ज़्यादा कलेश करता है, पति पत्नी में बहुत ज़्यादा झगड़े होते हैं या पराई स्त्री के चक्कर में पड़ गया है, आप दोनों के बीच में बिल्कुल भी नहीं बनती है, तो आप इस उपाय को नवरात्रि के दिनों में कभी भी किसी भी समय करके देख लीजिए। निश्चित ही पति का अचूक वशीकरण होने वाला है, पति आपके कहे अनुसार अवश्य चलेगा। दोस्तों, नवरात्रि के दिनों में किया गया कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता है, तो आप इस उपाय को जरूर करके देखिए अगर आपका पति आपसे बहुत ज़्यादा कलेश करता है, झगड़ा करता है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको नवरात्रि के दिनों में करना है। कभी भी किसी भी समय पर आप इस उपाय को गुप्त तरीके से कर सकते हैं, बिना किसी के टोके ही आपको ये उपाय करना है। दोस्तों, माता रानी को देखिए कपूर अति प्रिय है और लौंग भी माता रानी को बहुत ही प्रिय है। आपको दो कपूर लेने हैं और दो ही आपको लौंग लेनी है और माता रानी के सामने बैठकर आपको जो आपने लौंग ली है, फूलदार लौंग, आप अपने सीधे हाथ में रखें और अपने पति का नाम लेकर सात बार उस पर आपको फूंक मार देनी है। फूंक मारने के बाद माता रानी से प्रार्थना करनी है, आपके पति आपके कहे अनुसार चले और इस मंत्र का आपको सात बार उच्चारण करना है। ओम मम पति वश कराय कुरु कुरु स्वाहा, ओम मम पति वश कराय कुरु कुरु स्वाहा, ओम मम पति वश कराय कुरु कुरु स्वाहा। सात बार बोलने के बाद आपको अपने पति का ध्यान करके माता रानी से प्रार्थना करके उस कपूर के साथ उन दोनों लौंग को आपको जला देना है। जलाने के बाद आपको एक चुटकी सिंदूर माता रानी के चरणों पर लगाना है और उस, उस सिंदूर को आपको अपनी मांग में भर लेना है। दोस्तों, जो आपने कपूर के साथ लौंग जलाई है उसकी जो भस्म होती है, उस भस्म को आपको चुटकी भर आपको अपने पति के जो पहले कपड़े आपके कवर्ड में रखे हुए हैं उनमें छिड़क देना है। जैसे ही आपके पति उन कपड़ों को पहनेंगे, पति का वशीकरण होना प्रारंभ हो जाएगा। दोस्तों, इस उपाय को आप जरूर करके देखिए। अगर पति पत्नी में बहुत ज़्यादा कलेश होता है, पति आपका बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा गुस्सा करता है, तो आप इस उपाय को नवरात्रि के दिनों में कभी भी करें। बस आपको बिना टोके, यानी कोई आपको टोके ना, चुपचाप तरीके से आपको इस उपाय को कर लेना है नवरात्रि के किसी भी दिन किसी भी समय पर। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें और आप सभी को जय श्री कृष्णा।